Hi everyone, theciviliantalk के इस नए वीडियो में स्वागत है। जैसा कि दोस्तों आपको हमने पहले ही दो वीडियो प्रोवाइड कर रखा है कि कैलकुलेट वॉल्यूम किस तरह से किया जाएगा। इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे कि कॉलम का वॉल्यूम कैलकुलेशन कैसे करेंगे। अगर आपने वो दोनों वीडियो फुटिंग का वॉल्यूम कैलकुलेशन, स्लैब और बीम का वॉल्यूम कैलकुलेशन का वीडियो अभी तक नहीं देखा तो डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक प्रोवाइड कर देता हूँ, आप देख लीजिए। चलिए इस वीडियो में हम बात करते हैं कि किस तरह से हम कॉलम का वॉल्यूम कैलकुलेट करते हैं। जैसा कि प्रीवियस वीडियो में हमने आपको बताया कि ब-, कंक्रीट वॉल्यूम कैलकुलेशन के लिए आपको स्ट्रक्चर का वॉल्यूम निकालना पड़ता है, लेकिन जब बात आती है कॉलम के कंक्रीट वॉल्यूम की तो सबसे पहले आपको देखना होगा कि किस शेप का कॉलम है, वो रेक्टेंगुलर है, स्क्वायर शेप का है या सर्कुलर शेप का है, तो उसके अकॉर्डिंग आपको उसका वॉल्यूम निकालना होता है। जैसे कि आपको पता है कि हर एक जो शेप होता है उसका वॉल्यूम का फॉर्मूला अलग होता है, होता है। जैसे कि मान लीजिए यहाँ पे हमारा स्क्वायर शेप का एक वॉल्यूम है जिसका जो साइज है तीन सौ एम एम बाई दो सौ पच्चीस एम एम है, तो उस तरह से उसका हम पहले वॉल्यूम कैलकुलेट करेंगे। अगर आपका कॉलम रेक्टेंगुलर शेप का है या स्क्वायर शेप का है तो सबसे पहले आपको करना क्या है कि आप दोनों का लेंथ और विड्थ निकाल लीजिए। लेंथ और विड्थ निकालने के बाद उसका हाइट चेक कर लीजिए। तो लेंथ विड्थ से आपको उसका सरफेस एरिया का पता चल जाएगा और उसमें अगर हाइट से मल्टीप्लाई कर देते हैं तो हमारा वॉल्यूम निकल के आ जाता है, जैसे कि आपको फिगर में दिख भी रहा है। अगर बात सर्कुलर कॉलम की जाता है तो उसमें लेंथ विड्थ तो होगा नहीं, आप उसका daya पता करना है बस आपको। जैसे कि हमने आपको बताया कि daya इधर 0.4 मीटर है, तो वॉल्यूम का जो हमारा फार्मूला होता है पाई आर स्क्वायर एच, तो हाइट तो आपको पता रहेगा, daya पता रहेगा, तो उसके अकॉर्डिंग आपको फार्मूला में हर एक चीज़ को पुट कर देना है, उससे आपका वॉल्यूम निकल के आ जाएगा। ये तो होगी वॉल्यूम की बात, बट अगर ये चीज़ आपसे पूछ लिया जाए कि अब एक कॉलम के अंदर कितना सीमेंट, कितना एग्रीगेट और कितना सैंड लगेगा, तो आपको क्या करना होगा। वॉल्यूम तो आपको पता चल गया, अब उस वॉल्यूम के अनुसार आपको कौन सा ग्रेड का कंक्रीट आप डाल रहे हैं उसके अकॉर्डिंग आपका कितना क्वांटिटी में हर एक मटेरियल लगेगा, वो सारा चीज़ कैलकुलेट करना पड़ता है। तो अगला वीडियो हमारा उसी पे, उसी टॉपिक पे रहने वाला है। तब तक के लिए आप इस चैनल से कनेक्टेड रहिए। Thanks for watching this video.